हाय, मैं Dr Nagendra thalor, sikar में कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। आज बात करेंगे AF के बारे में, यानी Ecg को देख के atrial fibrillation को अपन कैसे डायग्नोज कर सकते हैं। तो atrial fibrillation ये मोस्ट कॉमन और मोस्ट सस्टेन्ड arrhythmia रहता है अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में। तो डेली अपन ओपीडी में जो पेशेंट देखते हैं जिनमें जो arrhythmia रहते हैं मोस्ट कॉमनली AF उनमें रहता है। तो AF के, के बहुत सारे नुकसान भी होते हैं। यदि किसी पेशेंट का जो रेट है वो रेगुलर नहीं चल रहा है, इरेगुलर चल रहा है, यानी AF चल रहा है, तो उसको जो स्ट्रोक की रिस्क है वो पाँच टाइम्स ज़्यादा हो जाती है नॉर्मल इंसान की कंपैरिजन में। दूसरा, उसके जो मोर्टिलिटी की चांसेज है वो भी डबल हो जाते हैं और उसको heart failure, sudden cardiac death और कार्डियोमायोपैथी जैसे और भी कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं यदि उसका धड़कन में AF चल रहा है तो। इसलिए AF को डायग्नोज करना बहुत ज़रूरी है और इसको रिदम को कंट्रोल करना भी ज़रूरी है। तो अब अपन देखते हैं कि कैसे अपन Ecg को देख के AF को डायग्नोज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपन कंपेयर करेंगे नॉर्मल Ecg और AF की Ecg। तो इसमें सबसे पहले अपन देखते हैं पी वेव। तो नॉर्मल Ecg में इजीली पी वेव अपने को दिख रहा है, क्योंकि जो एट्रियम रहता है वो अपना नॉर्मल कॉन्ट्रेक्शन कर रहा है, तो नॉर्मली पी वेव उसमें बन रहा है। अब AF में क्या रहता है, एट्रिया अपना नॉर्मल कॉन्ट्रेक्शन नहीं कर पाता है, वो फिब्रिलेट होता रहता है। जल्दी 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 वो फिब्रिलेट होएगा तो एक अफेक्टिव पी वेव नहीं बन पाएगी, उसमें मल्टीपल जो फिब्रिलेटरी वेव है वो बनती रहती हैं। तो AF में क्लियर पी वेव नहीं दिखेगा। दूसरी बात करें तो पी आर इंटरवल, तो नॉर्मल Ecg में अपन इजीली पी आर इंटरवल देख सकते हैं। तो पी आर इंटरवल का मतलब होता है जहाँ से पी वेव स्टार्ट हुई वहाँ से लेके जो क्यू आर एस है कॉम्प्लेक्स है उसका इनिशियल पॉइंट, यानी पी वेव जहाँ से स्टार्ट होती है वहाँ से लेके जो आर वेव है उसके बीच के डिस्टेंस को पी आर इंटरवल बोलते हैं। तो वो इसमें नॉर्मल Ecg में अपने को क्लियरली दिख जाएगी, लेकिन AF में जब पी वेव ही नहीं है तो पी आर इंटरवल भी नहीं आएगा। दूसरा पॉइंट अपन डिस्कस करते हैं जो बेस लाइन का। जो नॉर्मल Ecg है उसमें अपन क्लियरली दे, दे, देख सकते हैं कि आइसो इलेक्ट्रिक बेस लाइन है वहाँ पे, जबकि AF है उसमें कोई आइसो इलेक्ट्रिक बेस लाइन नहीं है, उसकी जो बेस लाइन है वो पूरा मूवमेंट करती रहती है। तीसरा पॉइंट डिस्कस करते हैं जो जो रिदम है इसकी। तो नॉर्मल Ecg में रेगुलर रिदम रहती है, यानी यानी कि जो आर आर इंटरवल है उनके बीच का जो गैप है वो हर जगह पे नॉर्मल रहेगा, मतलब इक्वल रहेगा। लेकिन जो AF की Ecg है उसकी जो आर आर इंटरवल के बीच का जो डिस्टेंस है वो कहीं कम रहेगा, कहीं ज़्यादा रहेगा, कहीं कम रहेगा, कहीं ज़्यादा रहेगा, मतलब इरेगुलरली इरेगुलर चलती रहेगी वो। नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं जो वी वन लीड होती है उसमें जैसे अपन देखें नॉर्मल Ecg में आपको क्लियरली पी वेव दिखेगी, लेकिन जो AF की Ecg है उसमें पी वेव तो नहीं दिखेगी, लेकिन वहाँ पे अपने को फिब्रिलेटरी वेव दिख सकती हैं। तो यदि फिब्रिलेटरी वेव की जो हाइट है यदि लेस देन पॉइंट फाइव एम है तो उनको फाइन फिब्रिलेटरी वेव बोलते हैं। यदि उनकी height more than point five M M है तो कोर्स फिब्रिलेटरी वेव बोलते हैं।
क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स की बात करें तो नॉर्मल ईसीजी में जैसे नॉर्मल क्यू आर एस complex है वैसे ही AF में भी ज़्यादातर नॉर्मल क्यू आर एस complex ही रहता है। लेकिन यदि पहले से ही किसी को बंडल ब्रांच ब्लॉक हो या एसेसरी पाथवे हो या कोई ड्रग अफेक्ट हो तो क्यू आर कॉम्प्लेक्स वाइड भी दिख सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है ईसीजी में जिनको देख के अपन इजीली AF की ईसीजी को पहचान सकते हैं। दूसरा पॉइंट ईसीजी में अपने को ये देखना है कि अब अपने को उसकी हार्ट रेट कैलकुलेट करनी है। तो हार्ट रेट कैलकुलेट करने के लिए AF पेशेंट में अपन उसकी रिदम स्ट्रिप देखेंगे। तो रिदम स्ट्रिप जो रहती है वो टेन सेकेंड के लिए रहती है, तो अपने को रेट एक मिनट के लिए कैलकुलेट करना है। तो टेन सेकेंड को अपने को एक मिनट बनाने के लिए ten into six is equal to sixty second, sixty second means one minute हो गया। तो अब इस टेन सेकेंड में अपन Q R S complex count करेंगे। जितने भी क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स इसमें आएंगे उनको, वो जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वो टेन सेकेंड के लिए है, तो उनको एक मिनट बनाने के लिए जितने भी क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स से, तो वो कितने हो जाएंगे अपनी sixty second is equal to one minute के लिए। तो इस तरह अपन ईसीजी की जो रिदम स्ट्रिप देख के इजीली इसकी हार्ट रेट कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे ये एक ईसीजी है, इसमें अपन कैलकुलेट करते हैं तो इसमें अपन देखते हैं कि जो रिदम स्ट्रिप है इसमें क्यू आर कॉम्प्लेक्स हैं अराउंड ट्वेल्व क्यू आर एस complex हैं, तो ट्वेल्व इंटू सिक्स तो सेवेंटी टू इसकी हार्ट रेट हो गई। दूसरा एक ईसीजी है, <clears throat> इसमें देखो, इसमें रिदम स्ट्रिप में अराउंड ट्वेंटी कॉम्प्लेक्स हैं, तो twenty into six around one twenty heart rate हो गया। तो इस तरह अपन इजीली रिदम स्ट्रिप को देख के हार्ट रेट कैलकुलेट कर सकते हैं। धन्यवाद।